हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi पे। मैं ललिता दहिया। दोस्तों, रशिया और चाइना के परमाणु शक्ति संपन्न बम वर्षक विमानों द्वारा यूएसए के अलास्का के निकट गश्त करने का मामला सामने आया है। ये पूरा का पूरा मुद्दा क्या है, अमेरिकी सुरक्षा एजेंसियों की क्या प्रतिक्रिया रही और इस गश्त को लेके चाइना और रशिया का क्या कहना है, उसके ऊपर हम संक्षिप्त चर्चा करेंगे। साथ ही वर्तमान संदर्भ में चाइना और रशिया के जो बढ़ती नजदीकी है या बढ़ते बेहतर रिश्तों के ऊपर भी हम बात करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए परिचर्चा की शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि अमेरिकी एजेंसी है, बेसिकली उत्तरी अमेरिकी एरोस्पेस रक्षा कमान, इसे नोराड बोलते हैं। इसने 24 जुलाई को अलास्का के निकट उड़ान भर रहे चार बम वर्षक विमानों के एक समूह को रोका, जिसमें दो रूसी विमान शामिल थे, दो रूसी T U ninety five bear और दो चीनी एच सिक्स बम वर्षक विमान शामिल थे। ध्यान रखिएगा, ये दोनों के दोनों विमान <clears throat> परमाणु शक्ति संपन्न है। यह अवरोधन अलास्का वायु रक्षा पहचान क्षेत्र यानी ए डी I Z में रूसी और चीनी सैन्य विमानों के एक साथ संचालन का पहला उदाहरण है। इस क्षेत्र में रूसी विमानों को पहले भी देखा जाता रहा है, लेकिन यह पहला उदाहरण है जब चाइना के विमानों को रूसी विमानों के साथ इस तरीके की गश्त करते हुए देखा गया है। ध्यान रखिएगा, जैसा कि फोटो में मैंने अभी आपको दिखाया था। यदि हम नोराड की बात करें तो ये विमान अंतरराष्ट्रीय हवाई क्षेत्र में रहे और उसने अमेरिका या कनाडा के संप्रभु हवाई क्षेत्र का उल्लंघन नहीं किया है। यानी स्वयं इस एजेंसी का मानना है, जो अमेरिका और कनाडा की संयुक्त एजेंसी है, इसका स्वयं मानना है कि रशिया और चाइना के जो विमान थे उन्होंने अंतरराष्ट्रीय नियमों का उल्लंघन नहीं किया है। और इस अवरोधन को अमेरिकी एफ सिक्सटीन और एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमानों के साथ साथ कनाडाई विमान है सी एफ एटीन, इनके द्वारा अंजाम दिया गया। इस ऑपरेशन में सहायक विमानों ने भी हिस्सा लिया, यानी इन विमानों को रोकने के लिए। ध्यान रखिएगा, तो ये पूरी की पूरी प्रक्रिया है। यहाँ पे यदि हम नोराड की बात करें तो संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा को शामिल करने वाली एक द्वीप राष्ट्रीय कमान है नोराड। ध्यान रखिएगा, ये द्विराष्ट्रीय कमान है। ये रक्षा नेटवर्क का उपयोग करती है, जिसमें हवाई क्षेत्र में घुसपैठ का पता लगाने के लिए, उसे ट्रैक करने के लिए, उसका जवाब देने के लिए उपग्रह, जमीनी राडार और लड़ाकू विमान शामिल है। यानी एक पूरी की पूरी सुरक्षात्मक प्रणाली है द्विराष्ट्रीय, जिसमें अमेरिका और कनाडा शामिल है, जो कहीं ना कहीं सुरक्षा संचालन का काम करती है। आ, इस कमान ने एक विज्ञप्ति में कहा कि नोराड उत्तरी अमेरिका के पास प्रतिस्पर्धी गतिविधि की निगरानी करना जारी रखेगा और उपस्थिति का सामना उपस्थिति से करेगा। यानी ये इस तरीके की जो गतिविधियां हो रही हैं उसकी निगरानी को ये नोराड लगातार उसकी निगरानी का काम करता रहेगा। अलास्का एआई जो डी जेड है उसमें रूसी उड़ानें असामान्य नहीं है, जैसा कि मैंने शुरू में बताया रूसी उड़ानें वहां पे समय समय पे देखी जाती रही हैं, लेकिन चीनी बम वर्षकों की जो मौजूदगी है वो अभूतपूर्व है, ऐसा पहली बार देखा गया है। दोनों देशों के बम वर्षक विमानों का एक साथ गश्त करना, वो भी इस क्षेत्र में। एच सिक्स बम वर्षक पुराने सोवियत बम वर्षकों का आधुनिक संस्करण है, यानी जो चाइना का बम वर्षक विमान है ये पुराने सोवियत बम वर्षकों का आधुनिक संस्करण है जो आर्कटिक क्षेत्र में चीन की बढ़ती सैन्य क्षमताओं और रुचि को दिखा रहा है। ध्यान रखिएगा ये दोनों के दोनों जो विमान थे ये परमाणु क्षमता से लैस थे। अब बात करते हैं चाइना और रशिया का इस पूरे के पूरे घटनाक्रम पे क्या कहना है। तो यहाँ पे चीन का चीन के रक्षा मंत्रालय ने स्पष्ट तौर पे कहा कि अलास्का के निकट रूस के साथ हवाई गश्ती अंतरराष्ट्रीय कानून के अनुसार ही की गई थी और इसका उद्देश्य किसी तीसरे पक्ष को निशाना बनाना नहीं था। चीनी रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता ने स्पष्ट तौर पे कहा कि यह कार्रवाई किसी तीसरे पक्ष को लक्षित करने के लिए नहीं की गई थी, ये अंतरराष्ट्रीय कानून के अनुरूप है और इसका वर्तमान अंतरराष्ट्रीय और क्षेत्रीय स्थिति से कोई लेना देना नहीं है। ध्यान रखिएगा, इसी तरीके से मॉस्को ने भी स्टेटमेंट दिया है कि हमारे इस गश्त का जो है किसी भी संघर्ष से कोई लेना देना नहीं है, बल्कि अंतरराष्ट्रीय कानून का पालन करके ही ये उड़ानें भरी गई थी और विदेशी हवाई क्षेत्र का इस प्रकार की गश्त में कोई उल्लंघन नहीं हुआ है। हालांकि इस तरीके की पूरी की पूरी बात को अमेरिका की जो सुरक्षा एजेंसियां हैं उन्होंने भी स्वीकार किया है। मास्को ने यह कहा है कि ये गश्त 2024 के लिए चाइना और रशिया के सैन्य सहयोग की योजना का हिस्सा थी और ये किसी भी तीसरे दे, देश के खिलाफ नहीं थी। रूस के रक्षा मंत्रालय ने विमानों के उड़ान भरने और उतरने की तस्वीरें और फुटेज तक साझा की हैं। ध्यान रखिएगा। हालांकि यहाँ पे एक बात का अनुमान लगाया गया कि ये जो ये जो गश्त की जो घटना देखी गई ये जो बिडेन की घोषणा से कुछ ही देर पहले देखी गई, तो इसका सीधा सीधा अर्थ अमेरिका की प्रति अमेरिका से प्रतिस्पर्धा के स्तर पर लिया जा सकता है, क्योंकि वर्तमान संदर्भ में रशिया और अमेरिका के बीच संबंध ठीक नहीं है। यूक्रेन युद्ध के बाद से लगभग शीत युद्ध जैसा माहौल की बात हम कर सकते हैं और चूंकि चाइना लगातार रशिया को सपोर्ट कर रहा है इस संदर्भ में, तो चाइना और रशिया के संबंध वर्तमान समय में काफी ज्यादा बेहतरीन होते हुए दिख रहे हैं। इसके एग्जाम्पल की भी यदि हम बात करेंगे, बीजिंग और मास्को के बीच जो गहरे होते संबंध, ध्यान रखिएगा हाल के वर्षों में चीन और रूस ने अपने संबंधों को मजबूत किया है, नियमित रूप से संयुक्त सैन्य अभ्यास कर रहे हैं। साथ ही फरवरी 2022 में यूक्रेन पर रूस के आक्रमण की शुरुआत के बाद से बीजिंग ने मास्को के साथ अपने राजनयिक, आर्थिक और सैन्य संबंधों को बढ़ाया है। उदाहरण स्वरूप आप देखोगे, रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने पुनः निर्वाचित होने के बाद अपनी पहली यात्रा के लिए चाइना को चुना था और उसके बाद कजाकिस्तान में आयोजित एससीओ शिखर सम्मेलन में पुनः चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग से मुलाकात की। यानी लगभग हम ये कह सकते हैं कि चाइना और रशिया के मध्य आज की वर्तमान तिथि में जो संबंध है वो काफी बेहतरीन है हर एक नजरिए से, चाहे व्यापारिक संबंधों की बात करें, राजनयिक संबंधों की बात करें या फिर हम सैन्य संबंधों की बात करें। अमेरिका और रशिया के बीच शीत युद्ध जैसे हालात हैं, यूक्रेन युद्ध के परिणाम स्वरूप तो इन हालातों में और ज्यादा हम कह सकते हैं स्पष्टता आई है, दूरी आई है दोनों देशों के बीच में। और ये संयुक्त बमबारी अभियान यानी ये जो गश्त करने का अभियान है, ये भी अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन के व्हाइट हाउस से संबोधन से कुछ समय पहले ही हुआ, ध्यान रखना। तो ऐसे में हम ये कह सकते हैं जब जो बिडेन अपील कर रहे थे कि, कि भाई मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता और युवा नेतृत्व द्वारा देश को एकजुट करने और लोकतंत्र को बचाने की उम्मीद जताने के बाद ये उनका पहला संबोधन था। इस संबोधन के कुछ देर पहले ही इस तरीके की गश्त देखी गई, जो अपने आप में चिंताजनक जरूर है। भले ही ये कहा जाए रशिया और चाइना के द्वारा कि ये किसी तीसरे देश को लक्षित करके नहीं था, लेकिन यहाँ पे इन दोनों देशों के बढ़ते संबंध कहीं ना कहीं अमेरिका को टारगेट करते हुए दिख रहे हैं। एक विश्व व्यवस्था में ये संदेश स्पष्ट तौर पे बन रहा है कि एक तरफ रशिया और चाइना है तो दूसरी तरफ अमेरिका है, ठीक है। और इस तरीके की जो घटनाएं हैं ये स्पष्ट तौर पे विभाजन दिखाती हैं इन, इन तीनों देशों के बीच में, विशेष तौर पे America versus China plus Russia, ध्यान रखना। अमेरिकी रक्षा उप सचिव कैथलीन हिक्स ने स्पष्ट तौर पे कहा कि आर्कटिक क्षेत्र की बर्फ के पिघलने पर चिंता व्यक्त की, जिसके कारण नए नौवहन मार्ग खुल रहे हैं। रूस और चीन दोनों की इसमें रुचि बढ़ रही है कि जैसे ही आर्कटिक जो बर्फ है वो पिघल रही है, नए नौवहन मार्ग खुल रहे हैं और चाइना और रशिया की इसमें रुचि बढ़ रही है। उन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा, अधिक चिंताजनक बात यह है कि हमने आर्कटिक क्षेत्र में पीआरसी और रूस के बीच सहयोग को बढ़ते हुए देखा है, जिसमें वाणिज्यिक रूप से चाइना आर्कटिक क्षेत्र में रूसी ऊर्जा शोषण का प्रमुख वित्त पोषक है, यानी जो रूस की परियोजनाएं हैं उसका प्रमुख वित्त पोषक चाइना है। तो इस क्षेत्र में दोनों की बढ़ती हुई भागीदारी कहीं ना कहीं अमेरिका की की सुरक्षा चिंता के समक्ष एक बहुत बड़ा मुद्दा है, ध्यान रखिएगा। हालांकि अमेरिकी सेना ने कहा है कि आर्कटिक क्षेत्र में विकसित हो रहे इन सुरक्षा परिदृश्यों के प्रति वो सतर्क है और उनका कहना है कि हम इस बात पर कड़ी नजर बनाए रखे हुए हैं कि वो इस क्षेत्र में संचालन के लिए अपनी क्षमता कैसे विकसित कर रहे हैं। तो ये था पूरा का पूरा मुद्दा। यहां पे।
बदलते वैश्विक परिदृश्य में हमें निकट आते देशों की जो पृष्ठभूमि है उसको देखना जरूरी है कि किस किन परिस्थितियों में रशिया और चाइना का जो सहयोग है वो कैसे बढ़ रहा है और कैसे अमेरिका यहाँ पे अलग थलग पड़ता नजर आ रहा है यदि हम इन दोनों देशों की संयुक्त कार्यवाहियों की बात करें तो। और ऐसे में अमेरिका अमेरिका के नजदीक जाके आप परमाणु संपन्न जो बम वर्षक विमान है उनकी गश्त करना भी कहीं ना कहीं दोनों देशों की मित्रता का एक संकेत है और ये कहीं ना कहीं अमेरिका को अपनी ताकत दिखाने का भी एक संकेत है। अब देखना ये होगा कि भविष्य में इस तरीके की गतिविधियां अगर हो तो अंतर्राष्ट्रीय नियमों का पालन करते हुए ही होनी चाहिए जैसे अभी हुई हैं, ताकि विश्व में कोई अशांति या फिर कोई संघर्ष या नया संघर्ष जो है पैदा ना हो सके। आपकी क्या राय है इस पूरे के पूरे विचार पे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसके साथ ही दोस्तों, यदि आप 2025, 26 या 27 में UPSC का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो प्रतिज्ञा बैच कल 27 जुलाई से शुरू हो रहा है। राज व्यवस्था के साथ अमृत उपाध्याय सर शुरू कर रहे हैं राज व्यवस्था। तो देर किस बात की, फटाफट जाइए StudyIQ की ऐप वेबसाइट पे या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, एलडी लाइव कोड का प्रयोग कीजिए, एडमिशन ले लीजिए मात्र सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे में। ये प्रतिज्ञा बैच है, अतः यदि आप 2025 में पीटी पास करते हैं तो आपकी फीस आपको वापस कर दी जाएगी। ये लाइव बैच है, 13 से 14 महीने में पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। फाउंडेशन बैच है, पीटी मेंस इंटरव्यू हर स्तर की तैयारी इसमें इंक्लूड है। तो फटाफट जाइए, एडमिशन लीजिए, बेहतर तरीके से तैयारी शुरू कीजिए। इसके साथ ही आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल LalitaDahiya अकेडमी पे, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज LalitaDahiya अकेडमी पे। आशा करती हूँ ये परिचर्चा आपको अच्छी लगी होगी। मिलेंगे इसी तरीके की अगली परिचर्चा में। Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.